नमस्ते छात्रों, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में कुजुल कडफिसेस एवं विम कडफिसेस के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, ये दोनों ही शासक कुषाण वंश से संबंधित थे, ठीक है। और इतिहास में इन्होंने कई तरह के सिक्के चलाए थे, जिसके कारण ये बहुत ही महत्वपूर्ण शासक सिद्ध हुए। और कुषाण वंश के बारे में तथा कुषाण वंश का जो सबसे शक्तिशाली शासक था कनिष्क प्रथम, उसके बारे में भी हमने काफ़ी कुछ पहले पढ़ा है। तो प्लेलिस्ट में आप कुषाण राजवंश को देखिएगा, आपको सारी डिटेल वहाँ पे मिलेगी। और यदि आप लोगों ने YouTube channel India old days को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और आप एग्जाम की तैयारी अच्छे से कर सकें, ठीक है। तो पढ़ते हैं कुजुल कडफिसेस एवं विम कडफिसेस। सबसे पहले है कुजुल कडफिसेस। कुजुल कडफिसेस कुषाणों का प्रथम शासक कुजुल कडफिसेस था, जो इतिहास में कडफिसेस प्रथम के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। उसकी विजयों के विषय में पान-कू के ग्रंथ हाऊ-हान-शू तथा उसके सिक्कों से सूचना मिलती है। पता चलता है कि उसने पार्थियनों पर आक्रमण कर किपिन तथा काबुल पर अधिकार कर लिया। इस प्रकार वह भारत के पश्चिमोत्तर प्रदेश का शासक बन बैठा था। कुजुल कडफिसेस के दो प्रकार के सिक्के मिलते हैं जो इस प्रकार से हैं। प्रथम प्रकार के सिक्कों के मुख्य भाग पर काबुल के अंतिम यवन शासक हर्मियस का नाम यूनानी लिपि में तथा पृष्ठ भाग पर कुजुल का नाम खरोष्ठी लिपि में खुदा हुआ है। इन पर उसकी कोई शासक कोई राजकीय उपाधि नहीं मिलती। दूसरे प्रकार के सिक्कों पर उसकी उपाधियां जैसे महाराजस, महतस, कुषण, कुयुल, कफस अर्थात महाराजा, महान, कुयुस, कफ, कुषाण का उत्कीर्ण हैं। इस प्रकार इस आधार पर ऐसा निष्कर्ष निकाला जाता है कि प्रारंभ में कुजुल यवन नरेश हर्मियस के अधीन शासक था, परंतु बाद में स्वतंत्र हो गया। हर्मियस के बाद काबुल क्षेत्र में पल्लवों की सत्ता कायम हुई। ऐसा लगता है कि पल्लवों को परास्त कर ही कुजुल ने काबुल तथा कांधार पर अधिकार कर लिया था। इस प्रकार कुजुल के समय में कुषाण साम्राज्य के अंतर्गत संपूर्ण अफगानिस्तान तथा गंधार के प्रदेश सम्मिलित हो गए थे। पार्थिया तथा काबुल की विजय से पश्चिमी विश्व के साथ उसका घनिष्ठ संबंध स्थापित हो गया। कुजुल कडफिसेस ने केवल तांबे के सिक्के ही प्रचलित करवाए। उसके सिक्कों पर धर्मस्थित अर्थात धर्म में स्थित उत्कीर्ण हैं। इस आधार पर कुछ विद्वानों का मत है कि उसने बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया था।
ठीक है, ये आपका कुजुल कडफिसेस था। अब पढ़ते हैं विम कडफिसेस के बारे में। कुजुल कडफिसेस की मृत्यु के बाद वम कडफिसेस राजा हुआ। ठीक है, वह कडफिसेस द्वितीय के नाम से भी जाना जाता है। चीनी ग्रंथ हाऊ-हान-शू से पता चलता है कि उसने तियन चू की विजय से विजय की तथा वहां अपने अपने एक सेनापति को शासन के करने के लिए नियुक्त किया। तियन चू का समीकरण सिंधु द्वारा सिंचित पंजाब क्षेत्र से स्थापित किया गया है। इस प्रकार कहा जा सकता है कि सर्वप्रथम वम कडफिसेस के समय में ही भारत में कुषाण सत्ता स्थापित हुई थी। ठीक है, विम कडफिसेस ने स्वर्ण तथा तांबे के सिक्के खुदवाए थे। उन पर यूनानी तथा खरोष्टी दोनों लिपियों में लेख मिलते हैं। सिक्कों का विस्तार पश्चिम में आक्सस काबुल घाटी से लेकर पूर्व में संपूर्ण सिंध क्षेत्र तक था। कुछ सिक्के भीटा कौशाम्बी जो प्रयाग में, बक्सर तथा बसाड़ बिहार में से भी मिले हैं। सिक्कों के पृष्ठ भाग पर खरोष्टी लिपि में महाराजस राजाधिराज सर्वलोक ईश्वरस महेश्वरस विम कडफिसेस त्रितरस महाराजाधिराज सर्वलोकेश्वर महेश्वर विम कडफिसेस त्राता का उत्कीर्ण मिलता है। इससे स्पष्ट होता है कि वह एक शक्तिशाली राजा था। सिक्कों पर शिव, नंदी तथा त्रिशूल की आकृतियां मिलती हैं। इससे उसका शैव मतानुयायी होना भी सूचित होता है। उसने महेश्वर की उपाधि धारण की थी। उसके विशुद्ध स्वर्ण सोने के सिक्कों से साम्राज्य की समृद्धि सूचित होती है। प्लिनी के विवरण से पता चलता है कि उसके समय में भारत तथा रोम के व्यापारिक संबंध अत्यंत विकसित थे। चीन के साथ भी उसका व्यापारिक संबंध था। मथुरा के पास माट नामक स्थान से सिंहासन पर विराजमान एक विशाल मूर्ति मिली है, जिस पर महाराज राजाधिराज देवपुत्र कुषाण पुत्र शाही वेम तक्षम लेख खुदा हुआ है। काशी प्रसाद जायसवाल इस लेख के वेम की पहचान विम कडफिसेस से करते हैं। अब देखिएगा सोटर मेगस की उपाधि। तो पंजाब, कंधार तथा तथा काबुल घाटी क्षेत्र से अनेक ऐसे सिक्के मिले हैं जिनसे सोटर मेगस की उपाधि वाले किसी अज्ञात नामा शासक के अस्तित्व का पता चलता है। इस शासक की पहचान सुनिश्चित नहीं है। कुछ विद्वान इसे विम कडफिसेस की जानकारी मानते हैं या विम विम कडफिसेस ही इसको मानते हैं। तो देखिएगा इस वीडियो में हमने कुजुल कडफिसेस तथा विम कडफिसेस नामक कुषाण शासकों के बारे में अध्ययन किया। आगे भी हम आपको ऐसे ही इसी प्रकार से पढ़ाते रहेंगे, तो बने रहें YouTube channel India old days पे।